मिलेट्स की अंबली खाने से डाइबेटीज रिवर्स होती है ये कहना है डॉक्टर खादरवली का ऐसे में अंबली कैसे बनाई जाती है ये जानना जरूरी है इसी लिए अंबली बनाने का एक डिटेल्ड वीडियो आमने टेकनिकल फार्मिंग पर डाला था उस वीडियो में मिलेट्स की रेसिपी अक्सपर्ट मेगना शुकला ने अंबली बनाने का पूरा तरीका बताया था उसी वीडियो के दूसरे बाग में आज मेगना शुकला अंबली को और भी टेस्टी बनाने की रेसिपी बताएंगी ताकि आपको मिलेट्स की अंबली से सहथ के साथ साथ के बाद आप उसे देख सकते हैं तो चलिए आप देखते हैं अंबली को टेस्टी बनाने की गजब रेसिपी टेक्निकल फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन भी दबाए ताकि आगे आने वाले वीडियो गी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मेगनाजी मिलेट्स की अंबली बना चुकी है अब इसी अंबली को और टेस्टी बनाने की रेसिपी बताएंगी मिलेट्स से अंबली कैसे बनती है इसके वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है आप अंबली बनाने की प्रक्रिया उस वीडियो में देख सकते है और अम्बली को टेस्टी बनाने की रेसिपी मेगनाजी इस वीडियो में दिखाएंगी अगर हमें अम्बली से कुछ भी शेक बनाना है या ड्रिंक बनाना है तो कैसे बना सकते तो इसमें आप अलग अलग सब्जियों के कॉंबिनेशन ले सकते मैं आपको दो तीन सब्जियों का दिखाती हूँ बनाकर कॉंबिनेशन सिमिलर है तो अभी सबसे पहने आप देखिए मैंने इसी एक चौथाई का पैना इसी नाप से बना रहे हूँ ये देखिए मैंने ये नौकी विये और ये स्टीन की विये मतलब धापने पकी विये आप इसे उबालकर भी ले सकते पर उबाल कर लें तो इसका पानी मत फेकिएगा, ये देखिए, मैंने ये एक चौथाई कप, ये मैं आपको एक ग्लास बनाने के लिए ना पता रही हूँ, ये मैंने एक चौथाई कप लोकी लेनी है, फिर एक चौथाई कप भाप में पका हुआ कद्दू है, ये देखिए, थोड़ासा मैं इसमें काला नमक टाल रही हूँ, फिर ये दई है, ये दी मैं इसी कप के नाप से दे रही हूँ, ये देखिए, ये एक चौथाई कप के नाप से लिए है, तो ये काफी गाड़ा है, इसके मैंने सिफ एक चौथाई कप लिए है, अगर दई का कौंटिटी आप ज़्यादा करना चाहिए तो ज़्यादा भी कर सकते हैं अब इसमें मैंने थोड़ा सा काला नमक दाना है थोड़ा सा इसमें फ्लेवर बढ़ाने के निये मैं डाल देना हैं ये मैंने फीसा हुआ है अधरक आप चाहने तो खीसा हुआ दरग भी डाल सकते विल्कुल थोड़ा सा एक चोथाई से आदा चमच आप भी टेस्ट पर डिपेंड करते हैं अगर आपको ज़्यादा कॉन्टिटी में पसंदे तो आप ज़्यादा डाल सकते वरना कम डानीर फिर ये मैंने निया है हरी मिर्च का पेस्ट ये भी सिर्फ एक चोथाई चमच है एक चोथाई से आधा चमच लिया है एक चीज और रहे गई ये हमारी मुमफनी है तो आप इसे इस तरह भी बना सकते पर मैं थोड़ी सी ये सीकी हुई मुमफनी है और चिल्की की सहीती मैं इसे यूज कर भी हूँ ये भी अब एक चमच लाल सबके अब इसे मैं अच्छे से मिक्सी में पीस लोगी है अब अब आप शुरू में पीस है तो इसे विलकुल कम पानी के साथ पीस हीएगा और बात में अप चाहें तो फोड़ा सा पानी डाल सकते हैं तक ये अच्छे से वन अब अच्छे से पीसे लानी और ये कम पानी के साथ हीएगा इस तरह से पीस का ये आप बेखिए कितने अच्छे से पीस गई ये सारी चीजे अब ये मैंने अंबली दी है थोड़ा सा मुझे भी ठिक लग रहे अगर आपको भी ठिक लग रहा हो तो इसे हम लोग और पानी डाल सकते हैं ये देखिए इसमें मैट चार कप अमरली नेम लों दी बान अगर आपको फिर भी बताई कि थोड़ा सा और पतला करना है तो आप इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दीजिए बट मैं आपको जस्ट ये बताना चाहती हूँ कि कभी आपको नपता है कि ग्लास में आपका मिक्सिंग उत्में चीसी नहीं होता है तो अगर आप इसे मिक्सिंग में चनाना चाहतें तो देखिए अंबली को हमें मिक्सिंग में जित्साब कम चनाएंगे बिक्कुल फास्ट नहीं चनाना है मैं आपको जस्ट दिखा देती हूँ कि इसे मिक्सिंग में चनाने का तरीका क्या है ये देखिए आप त्रॉपर मिक्सिंग करना चाहतें थोड़ा सा मुझे भी लग्रेट फिक है थोड़ा सा मैस में पानी ओर डाल नेती हूँ पर ये अपकी एक मीद के लिए इनवस में एगा अब आप ध्यान से देखिए कि मिक्सिंग कैसे चनाना है बिल्कुल जैसे नॉर्मन ही चनाते हैं वैसे नहीं चनाना है इसे पर्ल्स मूट पर चनाना है देखिए बस मिक्स हो गई आप थी अम्भी को ये देखिए क्यूंकि अगर आपने इसे ज्यादा तेजी से चना दिया तो इसके माइक ग्रोब्स खतम होने का दर है इसलिए ये देखिए इस तरह से ये एक पर्सन के लिए इनफ है आपकी बने एक ग्लास में बने दो ग्लास में बने बट एक पर्सन इसे अराम से अब ये देखिए है ना कितना बढ़िया एक नम पतला और आपका बहुत अच्छा ड्रिंक रेडी है आपने देखा कि इसे अंबली में बनाने के लिए मैंने इसमें तो अच्छा नमक प्या हुआ था इसने अब तुरंत याप इसे पीमिंग जीए ज्यादा देर मत लगा लिएगा हाँ अम्पली अपने लिक्विट फॉन में है तो अम्पली से पहने आप कुछ भी मत खाईए अम्पली खाने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप इसे खानी पेट पीए अब इसे पीने के बाद आप चाहे तो 10-15 मिनिक बाद बोजन कर सकते हैं नाश्टा कर सकते हैं फॉल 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 जो भी खाना चाहें लेके अम्पली को सबसे पहले मतलब खानी पेट लेना है आप इसे सुबा ने तब भी खानी पेट ले दो फ़र को ने तो भी खानी पेट मतलब अट लीस दो तीन गंटे आपके निकाई रहे हो में में लिए तो इसे हमेशा आपको स्टमक लेना है अब आपने जैसे यह कॉंबिनेशन देखा कि मैंने इसे लौकी और कदू के साथ बनाया है सेल तरीके से आप चाहें तो उगलियों पालक के साथ भी बना सकते हैं और जैसे बीट्यू के साथ बना सकते हैं बहुत सारी सबजियों के साथ इस तरह से अमली ब इस तरह से आने देखिए भीगों कर खजूर रखे हुए तो आप दो तीन खजूर आज सकते हैं उसे मिठा कन्मी के लिए बट बिलीव मी मीठे शेक सांग बहुत ने पर इस तरह से नमकीन शेक मना कर पीजिये आपको हमेशा हर शेक मीठा पीने की ज़रूरत नहीं पड़ तो निकिन अब भी मैं बनाऊंगी क्योंकि थोड़ा ठंड स्टार्क हुए है तो फ्रेवर किने मैं इनर्ची की जदा इसमें तालचीनी का इस्तेमाई करूं भी ताकि उसमें थोड़ी सी गर्मा हटा जाए आप इसे सारे बहुत सारे फ्रोट के साथ बना सकते हैं अकॉर् कोई भी फल जो आप चाहते हैं जिसकी स्मूधी आपको पसंदे वो आप ले सकते हैं लेकिन आप देखें कि इस स्मूधी में हम दोग दूद का स्नेवान देंग करेंगे गर्मी है तो आप थोड़ा सा नारियल की दूद में भी से बना सकते हैं बहुत अच्छा बनेगा व तो अब देखें मैं केले की स्मूधी बनान आपको बता रहे हूं यह देखें मैंने एक मीडियम साइज का केंडान यह है इसे डाल देते हैं इसे थोड़ा सा और भी पका हुआ अच्छा पका हुआ रहे था तो इसमें मिठास जादा रहेगी उसमें अब आप चाहें तो य चाल खजूर लेनिये हैं यह देखें मैं इलाइची अभी नहीं नहीं रहे हूँ ठंड आ रही है गर्मी में तो इलाइची बहुत अच्छी रहती तो अभी हम इसमें डाल देंगे दालचीनी का पाउडर थोड़ा सा यह देखें इसे अब आम अच्छे से थोड़ा सा पान होते हैं तो आप चाहें तो उनके सब बीग हुए काजूर बीग हुए बादान जैसे अभी आप चाहें तो इसमें बुंफली भी ने सबते हैं लेकिन मैंने अभी इसमें यह थोड़ा सा पानी और इसे अच्छी से चाहन करना गी बहुत कम पानी के साथ चान कीजिएगा जादा पानी दनेंगे उशेद आपके सीद्स और आपके फूट्स वगेरा दंसे आपके सीद्स नेपाएंगे बढदेगरांश्कर रिखेवास् मेरी रिखेएंगे ह cathedral आपके रर्छ भीवास्कर ने ऐपके साथ र CHRISTB अ क्चैनल आपके सीदामर कीए है आपिसे भी रहांद अच्छामर के अड़े राथ मतानी ब Kelvin के मैंद्सिद्स अम्भी डाल लेती हो, ये दो कप इस तरह से इसमें अम्भी डाल डाल है, अब अम्भी की quantity आपके टेस्ट के उपर है कि आप कितना डालना चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि और ज़रूरत है, तो आप इसमें थोड़ा और डाल समते, मेरा ग्लास थोड़ा सा फोल हो रहा तो जैसे मैंने कद्दू की स्मूधी बनाते ताइम आपको दिखाए रहा था, सेंग तरीके से आप इसे हलका सा मिक्सी में, बहुत हलका सा जान कर जी, प्रॉपर मिक्सी ही खर सकते हैं, वरना हमने बैसे भी सारा है, इसमें स्मूधी सारी चीज़े, आप इसे ऐसे भी पी था, अंबली सुबह खानी पेट खानी चाहिए, और उसके कुछ समय बाद ही मिलेट्स से बना हुआ भोजन करना चाहिए, ताकि डायबिटीज और दूसरी लाइफस्टाइल से जुड़ी विमारियों को जल्दी से रिवर्स किया जा सके, जिन लोगों को डायबिटीज है, वो मिलेट्स की अंबली और मिलेट्स का खाना कैसे शुरू करें, इसके बारे में विस्तार पूर्वक वीडियो जल्द ही टेकनिकल फार्मिंग चैनल पर डाला जाएगा. सब्सक्राइब करना ना भूले.